हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके इस यूट्यूब चैनल पे फ्रेंड्स आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही स्पेसल होने वाली है क्योंकि आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपने चैरे के दाग तबे और गटों को जड़ से साफ करने का चमतकारी नुसका दुनिया का हर व्यक्ति चाता है वो चाहे मेला हो या पुरस कि उसका चैरा गोरा और सुन्दर देखे लेकिन आज कर प्रदूसित वातावर्ल गलत खानपान और गलत आरतों की वज़े से हमारे चैरे पर फोडे फुन्सी और पिंपस हो जाते है उनका टीटमेंट कराने से वो चले तो जाते हैं लेकिन जाते जाते हमारे फेस पे ताग दब्बे और गट्टों की निसान छोड़ जाते हैं सो गाइस मैं आज आपको एक बहुत ही आसान नुस्का बताऊंगी जिसको आप 7 डेज यूज़ करते हैं तो आपको 70% गट्टे और कारे निशान की पौबलम खतम हो जाएगी अगर आप 15 डेज यूज़ करते हैं तो आपके गट्टे और कारे निशान की पौबलम पूरी तरीके से खतम हो जाएगी तो चलिए देख लेते हैं इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहले आप को एक clean bound लेना है अब इसमें हमें एक चमच एलोविरा जेल एड़ करना है मैं याँ पतंजली का एलोविरा जेल उसकर रही हूँ आप कोई भी एलोविरा जेल ले सकते हैं फ्रेस पेट का हो तुछ वह सबसे बेश्ट है हमारा सैकेंड एंडी गेंज है वो है हल्दी इसमें हमें एक चुटकी हल्दी लेनी है और लास्ट में हमें एक विटाइमें एक का कैफसूल एड़ करना है यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा दो से तीन रुपे में आता है इन सब को अच्छी से मिक्स कर लेना है गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छी से मिक्स कर लिया है अब मैं बताती हूँ इसको आपको यूज कैसे करना है इस रेमेडी को रोजना लाथ को सोने से पहरे अपने चैरी पे लगाना है और लगाकर ऐसे ही छोड़ देना है फिर नेक्स डे नॉर्मल वाटर से फेस को वस कर लेना है लगाता साथ दिल तक इस्तिमाल करने से आपको अपने चेरे पे फर्क आना मैसूस होगा और आपके कट्टे धीरे धीरे पढ़ने लगेंगे आपका चेरा गोड़ा और सुन्दर हो जाएगा तो गाइस आप ये रेमेडी जरूर ट्राई करें और अपने एक्सपिरिंस मेरे साथ जरूर शेयर करें वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तर्ने वाद दोस्तो